मश्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का पाच Finder पर सो हाल ही में एक बहुती खराब खबर सामने आ रही है for the farmers of Telangana and Andhra Pradesh because वहाँ पर जो उनका चिली क्रॉप है basically उसके उपर एक बहुती खतरनाक pest attack हुआ है आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके साथ ही में आप देख सकते हैं इसके चलते जो चिली क्रॉप की यील्ड है यह काफी अफेक्ट हुई है और इसके चलते जो रेड चिली के प्राइज़ है जो उसके दाम है यह पिछले तीन हफते में almost 30% से भी ज़्यादा बढ़ चुके हैं in fact आपको बताना चाहूंगा कि यह काफी चिंता का विशे केवल आंध्रप्रदेश और तेलांगना के लिए ही नहीं है बलकि यह पूरे भारत के लिए भी है because केवल यह दो स्टेट्स जो है आंध्राप्रदेश और तेलांगना they account for 67% of the country's chili production उसके बाद number 3 पे करनाटका आती है और number 4 पे मध्रप्रदेश आती है आंध्रप्रदेश accounts for 43.5% and तेलांगना basically accounts for 23.5% production of the chili in the country और आप देख सकते हैं during the 2020-2021 season जो red chili production है it has been estimated at a record of 19.88 lakh tons लेकिन ये estimate obviously यहाँ पर पूरा नहीं हो पाएगा पिछले साल जो production थी that was 19.14 lakh tons लेकिन इस साल ये estimate obviously पूरा नहीं हो पाएगा thanks to the pest attack जो की यहाँ पर हुआ है because of the trips बात करेंगे कि ये pest attack कौन सी यहाँ पर pest के द्वारा किया गया है also discuss करेंगे कि इसका impact क्या होने वाला है और ये pest attack क्यों किया गया है इसको लेकर विज्ञानिक क्या कह रहे है चले शुरू करते हैं मेरे साथ मेरा नाम है अनिरुद इस lecture की PDF को डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर दिये गई telegram channel के माध्यम से इसके इलावा आप लोग जोट सकते हैं using this particular handle on the Unacademy app as well right so as you can see over here यह कुछ images सामने आ रही है यह basically दिखाया जा रहा है कि यह जो आपका pest है यह बहुत ही शुरुवाती time पे इस particular crop को affect कर रहा है यह वाला जो आपका crop basically जब केवल flowering stage में होता है उसी time पर आप देख सकते हैं यह वाला pest यहाँ पर इस crop को attack करना शुरू कर चुका है यह वाला जो crop जिसकी बात कर रहा हूँ यह वाला जो pest जिसकी बात कर रहा हूँ it is basically affected with a new invasive pest जिसका नाम है thrips parvy spinus इसकी photo आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके चलते सभाविक सी बात है कि farmers काफी जादा यहाँ पर चिंता में आ चोके हैं heavy rains in the growing areas have compounded the problem according to the traders farmers are worried that the crops yield might take a hit due to the pest in fact कई सारे farmers ने यहाँ पर अपना personal experience बताया है मैं आपको केवल एक farmer का experience बताने वाला हूँ seeing the pest population in huge numbers and the plants are wilting farmers have begun to pluck the plants and plow the fields उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया है कि उन्होंने यहाँ पर plants को pluck करना शुरू कर दिया है और दुबारा से अपने खेतों को जोतना शुरू कर दिया है इस उमीद में कि अब जो है वो अगला crop यहाँ पर लगाने वाले है so that इस pest से उनको चुटकारा मिल सके now इसका जो सीधा सीधा impact देखने को मिला है because chili की production कम हो चुकी है तो obviously जो यहाँ पर उसके दाम है वो definitely बढ़ने ही थे जो जो modal price होता है जिसके उपर basically आपकी जो trades होती है वो take place करती है वो modal price जो की अभी तक जो 11,000 रुपे के आसपास चल रहा था प्रती quintal वो वाला price बढ़कर के 14,800 के आसपास पहुंच चुका है in fact अगर आप देखेंगे गुंटोर में इसी चीज़ का जो price है वो 13,000 से 15,000 प्रती quintal टच कर चुका है in fact कुछ-कुछ traders तो यहाँ पर जो price है वो 16,500 से 19,500 को भी touch करवा रही है because काफी जादा huge demand आ रही है domestic और international market से जिसके चलते यहाँ prices में हमें एक बहुत ही बड़ा rise देखने को मिल रहा है in fact यह भी कहा जा रहा है कि क्यूंकि यहाँ पर production में कम ही आई है आगे जाके exports भी सफर कर सकते हैं यह basically Spice Boards of India का यह statement है कि जो है पिछले fiscal में 6.01 lakh tons of chili were exported last fiscal against 6.7 lakh tons the previous year और इस बार कहा जा रहा है कि शायद यह आपका जो export है वो और कम हो सकता है हाला कि यह उन्होंने कहा है कि clear picture will be available in early January दोस्तों Spice Sports of India यह basically एक Indian government की regulatory agency है ठीक है और इसका जो headquarter है यह Kerala में Kochi के अंदर located है Now the biggest question is कि यह basically हुआ क्यों है तो इसमें एक professor है Dr. R. Jagdishwar जो की director of research है at the professor Jaisankar Telangana State Agriculture University इन्होंने कहा है the indiscriminate use of pesticides and a cocktail of pesticides is the reason यह सबसे important reason था कि मैंने इस topic को आपके साथ discuss किया है हमने कई बार इस तरह के सवाल पहले देखे हैं UPSC में कि अगर आप कुछ गलत इस्तिमाल करते हैं दवाईयों का या फिर गलत उनको combination में इस्तिमाल करते हैं तो उस case में जो आपका microbe है फिर जो आपका insect है वो यहाँ पे resistance पैदा कर सकता है तो इस चीज़ को काफी जादा एहमियत दी जाने लगी है आज कल the pest has developed resistance to the pesticides making way for the new attack जो आपका pest है वो basically वो दवाई से मर नहीं रहा है जिसकी वज़े से आज के time पे यह नया हमला उन्होंने इन crops के उपर किया है लेकिन साथी में जो यहाँ पर professor है इन्होंने इसका solution भी दिया है इन्होंने कहा है कि एक तो neem oil का इस्तेमाल किया सकता है और साथी में farmers should consider planting sunflower crop next to the chili fields इसका फाइदा क्या होगा जो sunflower का crop है यह basically pest का एक natural enemy है तो इसको देखकर वो लोग यहाँ पर नहीं आएंगे और साथी में pest की population भी यहाँ पर कम हो सकती है तो यह कुछ यहाँ पर solutions भी offer किये गए हैं जिसकी मदद से basically यह जो menace है इसको कम किया जा सकता है तो यह थी एक छोटी सी वीडियो in order to tell you कि कि किस तरीके से जो microbes या फिर insects का resistance है वो बढ़ सकता है अगर आप लोग pesticides का गलत इस्तिमाल करते हैं फिलाल के लिए वीडियो में इतना है जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि unacademy का जो annual price hike है यह popular demand के चलते extend करवा दिया गया है इसमें आपका जो GS का course है इसका दाम बढ़ने वाला है रुपीज 2000 से और जो GS combo का course है इसका दाम बढ़ने वाला है रुपीज 3000 से लेकिन इसकी जो date है वो अब बढ़ा करके 23 December करवा दी गई है इसमें आप जब course को purchase करेंगे तो आपसे पुछा जाएगा एक referral code जहां पर आप लोग अनी UPSC code का इस्तिमाल करते हुए 10% discount ले सकते हैं साथी में ये वाले फाइदे भी आपको मिलने वाले हैं मेरी personal guidance, whatsapp group में edition और 20 books भी आपके घर तक पहुँचाए ज लावा अगर आप लोग iconic course कर जाना चाहते हैं तो वो भी आप लोग option choose कर सकते हैं जिसमें कि आपको personal coach और mains की question answer writing practice भी करवा जाएगी इसका जो दाम है that is 74,500 रुपीज और इसमें भी आप लोग अनी UPSC code इस्तिमाल करते हुए 10% का discount available करवा सकते हैं ध्यान रखिए आप आज प्लस खरीच सकते हैं कल को इसमें upgrade कर रहा सकते हैं iconic में अगर आज आप जो है iconic को afford नहीं कर पा रही हैं इसके साथ ही में यह वाले dedicated batches हैं जो कि आपके लिए शूरू करवा जाए हैं यह 2022 के बच्चों के लिए 15 December से शुरू कर जाएगा batch यह NCRT batch है और इसके अलावा इसके साथ ही में अगर आप लोग UPSC की combat में हिसा लेते हैं तो इस रविवार के दिन आपके लिए एक mega combat page कर जा रहा है जिसमें की अनी UPSC code इस्तिमाल करते हुए आप लोग यहां पर जो है enrolled कर सकते हैं totally free of cost और यह सारे के सारे फायदे भी आप लोग इस particular combat में आके ले सक सकते हैं इसके साथ में हमारी free test series चल रही है इसका भी आप लोग फायदा ले सकते हैं on that note I take your leave thank you for listening stay tuned and stay safe